36 गड़ के राइगड में पहली बार राश्ट्रिय रामायन महोचसव का आयोजन होने जा रहा है। प्रथम पुरसकार पांच लाक रुपे दुवित्य पुरसकार तीन लाक रुपे और तृत्य पुरसकार की राशीद दो लाक रुपे रखी गई है। भगवान राम हमारे आराद्य तो हैं ही। हमारे प्रदेश का सौभाग है कि हमारे भांजे भी है। हमारी धर्ती माता कौसिल्य की धर्ती है। आपको यह सुचित करते हुए मुझे बहुत हर्स हो रहा है कि रायगड के राम लिला मैदान में एक जुन से तीन जुन तक हम रामायन महोसा का आयजन कर रहे है। चतित गड़ सासन के संस्कृति विभाग द्वारा आयजित इस महोसों में हमारे प्रदेश के साथ ही देश के अन्य राज्यों के रमायन दल भी हिस्सा लेंगे। सीम भुपेश भगेल ने कहा है कि भेंट मुलाकात के दोरान हमारे नोजवान नारा लगाते हैं कि अब की बार 75 पार हर वर्ग मिलकर फिर से कॉंग्रेस सरकार बनाने जा रहा है और 36 गड़ में कॉंग्रेस को भारी भौमत से जीत मिलने वाली है। मध्य प्रदेश के प्रसित देवी धाम सलकनपूर में तीन दिवसियत देवी लोग मोहतसव शुरू हो गया है। इस देवी लोग मोहतसव में हर गाउं और नगर के नागरिकों को शामिल करने के साथ साथ देवी लोग के निर्मान के लिए हर घर से शिला इट देवी विजयासन के देवी लोग निर्मान में अरपित करने के लिए रथ यात्रा निकाली जाएगी। इस अफसर पर आम लोगों को संबोधित करते हुए सीम शिवराज सिंग ने कहा हम आप सब तो केवल निमित मात्र हैं करवाने वाले तो अपनी माईया है इनी सब्दों के साथ अपनी बात समाप करता हूँ बोलिये सलकन पुर्वाली माईया की सीम भुपेश बगेल ने एक बार फिर से पूर्फ सीम डॉक्टर रमन सिंग पर हमला बोलते हुए सवाल पूछा है कि डॉक्टर रमन सिंग 2004 से 2015 तक नान घुटाला करते रहे हजारो करोड का घुटाला हुआ रमन सिंग जी की सरकार ने चुराव संपन होने के बाद लाखों की तादाद में राशन कार्ड काटे रमन सिंग जी बताए जब खुद अपने को काटा तो फिर वसूली की कारवाई क्या की आपने कि रमन सिंगी 2004 से लेके 2015 तक के नान घुटाला करते रहे हजारो करोड का घुटाला हुआ गोड़ को रमन सिंग के सरकार में आप सब जानते हैं चुनाओ संपन होने के बाद और रासन कार्ड लाखों के तादाद में काटते रहे हैं आठ में भी काटे तेरह में भी काटे और दो चार नहीं दो चार अजार नहीं बलकि 12 से 15 लाख पूर सीम डॉक्टर रमन सिंग ने सीम वुपेश भगेल पर हमला बोलते हुए कहा कि कॉंग्रेस के केंद्री नेत्रितव को निर्ने लेना चाहिए मुख्य मंत्री ने जो बेयान दिया है उससे बड़ा मजाग नहीं हो सकता आप मुख्य मंत्री हैं साड़े चार साल से सकता में हो छे साल से विपक्ष में होने के बाद कुल दस साल के कुंबकरनी नींद में सोय थे क्या जब कॉंग्रेस का गला फसने लगा तो चोर अब शोर मचाने लगे ये सीधे तोर पर अपनी चोरी छुपाने के लिए भाजपक पर अरोप लगा रहे हैं मुख्य मंत्री लाडली बहन योजना में मध्यप्रदेश सरकार ने राज्य की महिलां को एक हजार रुपे प्रती महा आर्थिक सायता देने का निर्नेलिया है तरह समय पर योजना के अमल की दिशा में महित्व पूर्ण कदम उठाते हुए कैबिनेट ने मुख्य मंत्री शिवराद सिंग की अध्यक्षता में मुख्य मंत्री लाडली बहन योजना को 2023 के बजट और वित्य प्रावधानों को मन्जूरी दी है किसा आप सब जानते हैं मद्यप्रदेश में आकरसन का केंद पूरे देश के आकरसन का केंद इस वक्त लाडली बहना योजना है और इस योजना के लिए आज बजट की भी स्विक्रती कैबिनेट के द्वारा दे दी गई है एक करोड तेतीस लाग पच्छीस हजार से ज़्यादा बहने अभी इस सब में हो गई है और इन पूरे देश का ध्यान इस ओर है और ये भारम बरना हमारे नितत्यों और शिवरास सिंग्जी के परती विश्वास प्रगट करना बहनों का है बहनों का आभार उनको दस जून से पैसे एक हजार रुप्या महीना आ जाएंगे लगबग एक महीने में एक हजार तो सो पचास करोड रुप्या बहनों के खाते में जाएगा अगर हम इसको साल भर में बाटेंगे तो लगबग 15 करोड रुप्या साल का करचा बहनों के खातों में यह रुप्या जाएगा कैबिनेट मंत्री टीएस सिंग्देव ने कॉंग्रेस की बैठक से जुड़ी जानकारी देते हुए कहा कि बैठक में 36 गर में चुनावी त्यारी पर चर्चा हुई है एडी मामले में भी बैठक मे का मेलन करने जा रही है प्रदेश कॉंग्रेस में बदलाव की बात पर टीएस सिंग्देव ने कहा कि कॉंग्रेस संगठन में फिलहाल बदलाव की जरूरत नहीं है आगी चुनाव की तयारियां संगठन का काम कारेकरताओं का मनोबल बनाना लोगों के काम के तरफ और ध्यान देना जो बचे वए काम है उनको जल्दी से जल्दी पूरा करने का प्रयास करे बाकी कोई चेंज को लेकि कोई बात नहीं था काम करने को लेकि पूरी चर्चा अ अगले 15 जून के अंदर पांचो संभाग में कारेकरताओं की सम्मिलन होने वाली है ये तै हो गया कारेकरता सम्मिलन मध्य प्रदेश चुनाव जैसे जैसे पास आ रहा है वैसे ही प्रदेश की प्रमुक पार्टियों के नेता जनता को लुभाने में जुटते जा रहे हैं खंडवा से BJP सांसत ग्यानेश्वर पार्टिल ने जनता से BJP के लिए वोट की अपील कर दी जिसका वीडियो देखते ही देखते वाइरल हो गया कॉंग्रेस ने सवाल उठाते हुए कहा कि क्या BJP सांसत की कलेक्टर की मौजूदगी में BJP के चुनाव चिन कमल पर वोट की अपील दोस भी निर्वाचन आयोग वे मुख्यस अचीव संग्यान लेंगे जिस प्रकार से करनाटक में जनता ने भाज़्वा को सबक ठिकाया और इनकी जूबी घोष्णाओं को जनता ने वोट में तब्दिल कर दो उनको परदेश से बार किया इसी की घवराट और इसी की बॉखलाट में हमारे हां के सांसत ग्यानेश्पर पाडिल जी इस प्रकार खुले रूप से महिलाओं को दोह दे रहे हैं कि हम एक हजार रुपिया तभी आपको देंगे जब आप कमल के फूल पर बटन दवाएंगे और दुखर अफसोर इस बात का है कि कारेक्टरम सरकार का है सरकार किसी पार्टी की निवोटी सरकार का काम वहां बैठे अधिकारी भी सरकारी अधिकारी बैठे थे उसकी मोजूदगी में इसी पार्टी के परजार पसार करना ये अपने आपने नेटिक सा और चुनाओ आयोग के नियम कनून का उलंगन है मध्य प्रिदेश का मौसम पलपल अपने रंग बतल रहा है कभी रिकॉर्ड तोड़ गर्मी परती है तो कभी आधि के साथ बारिश होने लगती है मौसम विभाग के अंसार वेस्टन डिस्टर्बेंस के चलते एक बार फिर से आधी बारिश के चलते प्रिदेश में गर्मी के तेवर ठंडे पड़ गए है प्रिदेश के गवालियर चंभल, जबलपूर, अनूपपूर, सिवानी, मंडला और चिंदवाड़ा में असार मौसम विभाग ने जताए है